रेटमी के Note 5 Pro device ले एक और अनदर पाउरफुल रोम का अपडेट आज चुका है जो कि Android 10 प्लस MIY12 को पर बेस्ट है जहांपे आपको काफी huge performance और customization देहने को मिलने वाला है जो कि आप इसी यूज करके काफी जादा जो happy feel करने वाले हो तो अगर आप इंटेस्टेड हो इस रो Hello everyone I am MK and you are watching Tech Office और इस वीडियों हम बात करने वाले है MIY12 के Magic ROM के बारे में जो कि Android 10 के support के साथ आता है हमारे Redmi के Note 5 Pro device के लिए है जहांपे आप डेख सकते हैं कि इस पर आपको latest security patch टेखने को मिलता है तो कि 2025 5 का है और यह है जो MIY12 Magic MDB beta version है जहांपे आपको different kernel देहने को मिल ज दाता है और यहां पर 4-0 में version यूज कर रहा हूं और साथ-साथ MIY12 के साथ आपको Android 10 का support भे मिलता है इस sport room के help के थुरू महें पर आपको देहने को मिल जाता है MIYMover, factory reset और यहां पर backup and restore Magic ROM हमेशा से मेरा favorite ROM रहा है क्योंकि इसकी performance and customization काफी कमाल की होती है जैसे कुछ other ROM भी प्रवाइड करता है तो यहां पर आपको देहने को मिलता है connecting and sharing उसका लोकेशन जो कि बाके अदर ड्वास के अंदर बिल्कुर दाउन में देहने को मिलता है lock screen के उपर आपको देहने को मिलता है right to wake, sleep, fingerprint wake up और यहां पर आपको बलर का है जो power menu अगर है जो आप change कर सकते हो क कितना percentage होना चाहिए तो यह भी आपको नया option देहने को मिलता है जो कि किसी भी room में यह option दिखाई नहीं देता है यहां पर वह पर clock and format पर आते हैं तो यहां पर आपको info देहने को मिल जाता है honor का जहां पर आपको कुछ test पर रिटेंड कर सकते हो लेकिन इसके कुछ limitation है तो unlimited test नहीं है बट आप आप जो यहां पर रिटेंड कर सकते हो Android 10 टैप का यहां पर जो timing देखने को मिल जाता है different रासा जो कि MIY2L में हमें provide किया गया है वह पर display करने आपको maximum brightness, dark mode जहां पर आप पहुज़ो देखने को मिल जाता है individual app का और another option क्योंकि यह Android 10 के उपर वेशने यह features आपको मिलता है वह पर maximum brightness मिल जाता है calling के time पर अगर हम display size पर आते हैं तो कुछ इस तरीके आप पर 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 देखने को मिलता है जो कि देखने में काफी ज़्यादा अच्छा लगता है वह पर अगर आप rating mode यूज करते हो तो इसे जो अन कर सकते हो कोई दिकत नहीं आता है लेकिन जैसे आप इसे off करोगे तो आपको rating mode off नहीं होता है इसे fix करने के लिए आपको color के setting पर आना है और saturation पर डाल के फिर सा आप auto पर राख सकते हो तो इस तरीके से आपको rating mode को fix करना होगा एक छोटी सी कम यह जो कि maximum port में देहने को मिल रहा है फिलाल के लिए 9 channel status बार में आपको दिखाई देता है यह सारे common option यहापर अगर आप अवे तक वीडियो वाच कर रहा है इसका मनला आपको वीडियो कंतर काफी ज़्यादा इंट्रेस्ट आ रहा है यह वीडियो आ वो नौज को सपोर्ट करता है बट हमारे किसी काम का नहीं है यहां पर कंट्रोल सेंटर में देहने को मिल जाता है बैटी परसेंटेज जो कि कुछ इस तरह के option आपको दिखाई देते हैं यहां पर बैटी का style भी आप रख सकते हैं Android टाइप का और MIUI का टाइप का जो कि एक देहने को मिल जाता है लेकिन एडिशनल करेंदर आपको कुछ नए option देहने को मिल जाता है जासे के डिलीट का चार्जिंग का और टाइब वगरा का sound effect यहां पर प्रोपर वर्किंग मिलता है तो इनमें कोई भी ISO आपको sound effect में देहने को नहीं मिलेगा तो यह परफेक्ट है वह पर आपको मिलता है home screen के अंदर folder के background को blur कितना करना है वो आप change कर सकते हो यहाँ पर shadow डाल सकते हो यहाँ पर single line यहाँ पर scrolling line का tiles वगरा और hide कर सकते हो यह सारे option दिखाई देते हैं default launcher आपको देहने को मिल जाता है जाप आप app drawer वगरा भी enable कर सकते हो यहाँ पर memory source, suggestion, blur करना, hide करना, lock कर देना, uninstall, double tap और global search वगरा भी आपको देहने को मिल जाता है तो बहुत अच्छे खासे customization आपको home के setting में मिलते हैं theme के अंदर आपको देहने को मिल जाता है कुछ themes जो कि इस तरीके के हैं और यह जितने भी theme दिखाई दे रहे हैं यह MIUI Duel के हैं जिनके उपर मैंने dedicated वीडियो दे दिया है तो आपने नहीं watch कया तो watch करके इन theme को download कर सकते हो और अपने MIUI Duel के roam पे apply कर सकते हो यहाँ पर आपको fingerprint का project support मिलता है और face unlock में आपको dual face unlock का support मिल जाता है Android 10 होने को जैसे आप यहाँ पर dual face unlock जो set कर सकते हो ते कासे अच्छा option आपको यहाँ पर दिखाई देता है privacy protection के बड़े में आपको पता ही है यहाँ पर additional के अदर आप वो बहुत सारे option नहीं को मिलते हैं जैसे कि backup sound effect, mi mover effect, backup and restore, mi light, mi ui lab, second space floating window, video toolbox, game turbo और बाकि यह जो additional के अदर रहता है तो काफी अच्छा option है बट हमारा device के लिए कोई काम का नहीं है काम तो करता है यह बट हमारा device है जो age को support नहीं करता है उतना curve नहीं है तो कोई problem नहीं आता है इसको option को होना और ना होना यहाँ पर आपको full screen display का option मिल जाता है जहाँ पर आप जो इंड़ाटेन का feature से use कर सकते हो वहाँ पर इसका जो बाइड़ीफोल्ट इमाईवए का camera है यहाँ पर आपको जो latest EY देशनी को मिल जाता है जो की perfectly है जो काम करता है यहाँ पर आप जो वीडियो के option में आऊगे तो आपको 4K तक का support मिल जाता है और यहाँ पर 4K का support मिलता है बट यह काम नहीं करता है क्य कर सकते हो क्योंकि API है जो आपका email मिलता है तो आप GQM का full benefit ले सकते हो पोट्रेट वगड़ा क्लिक कर सकते हो यहाँ पर जो अन्टूट का support का अच्छा है जैसा कि बागे तर रोम का आता है तो यहाँ आप आपको 142146 का देहनी को मिल जाता है जो कि मेरे इसाफ से काफी ज प्रॉलम नहीं आएगा अगर आपको banking app में no sim detection का प्रॉलम आता है तो उसके उपर मैंने dedicated video दे रखा है आप उसे जो watch करके आपने no sim detection वाले प्रॉलम को जो fix कर सकते हो और आपको जो कोई भी प्रॉलम देखनी को नहीं मिलेगा रहे बात कि इस massive ROM को flash कैसे करना है redmi के note 5 pro device के अंदर तो इस वीडियो को watch करना है जहां पर मैंने आपको एक और अनादर android 10 supportable miy tv के ROM के वीडियो प्रॉइट किया है जहां पर full installation मैंने आपको बता दिया है एकर आप इस वीडियो को watch कर लेते हो तो आपको install करने आ जाएगा और आप इस लिए जो इसे flash कर पाऊगे अ आपका बलुद्ध हो जाए या वीडियो को रहोगो या फिर बाके दर option और features हो और सबसे बड़ा plus point हो जाते हैं android 10 का support जिसको जैसे कई सारे features यहां पर enable हो जाते हैं तो guys आज के लिए इतना ही मिलते हैं फीडियो में कुछ खास और इंटरेसिंग रोम के साथ तब तक तो सब्सक्राइब लाइक शेयर करना बिल्कुली ना भूलें